हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो हम बताने वाले हैं कि आप है जो खुद से अपनी धरन को किस प्रकार से ठीक कर सकते हो। तो इसमें हम बताएंगे कि मसाज के द्वारा आप अपनी धरन को है जो एकदम सेंटर में ला सकते हो, वो भी है जो बहुत ही आसान तरीके से। तो फ्रेंड्स, आज है जो मसाज करने के लिए हम ले रहे हैं क्रीम। तो इस क्रीम से ही हम बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपनी धरन को है जो सेंटर में ला सकते हो। तो अच्छी तरीके से आपको जो क्रीम हम बता रहे हैं ये सामने देख सकते हो। यदि आपके पास में कोई भी है जो मॉइस्चराइज क्रीम है तो वो ले लीजिए, या आप है जो तेल भी ले सकते हो। तो इसको क्या करना है कि अच्छी तरीके से पेट पे अप्लाई कीजिए और अप्लाई करने के बाद में है जो सेंटर पॉइंट में आप है जो इस तरीके से अंगुली रखिए और एकदम सेंटर पॉइंट में आप है जो हल्का सा दबाव दोगे तो आपको महसूस हो जाएगा कि आपकी जो नाभि है बाहर की तरफ खिसकी है या अंदर सेंटर पॉइंट में है। तो यदि आपको पता चल जाता है कि आपकी नाभि कहाँ खिसकी है, उसके बाद मसाज करनी है। तो आज में हम बता रहे हैं कि यदि आपकी नाभि ऊपर की साइड खिसकी है तो आपको है जो इस तरीके से मसाज करनी है जैसे जैसे हम कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप है जो ऊपर से है जो नाभि के सेंटर पॉइंट पे लाती रहिए और फिर घुमाते हुए हाथ को है जो एकदम नाभि के सेंटर में है जो छोड़ना है, जिससे क्या होगा कि आप है जो थोड़ी देर मसाज करोगे तो आपकी जो नाभि है इधर उधर हो जाती है, वह बिल्कुल एकदम सेंटर में आ जाएगी। और नाभि खिसकने से है जो शरीर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी है जो हो जाती है, जैसे किसी को है जो दस्त लगने लग जाते हैं, किसी को भूख नहीं लगती है और किसी का बहुत ज़्यादा पेट दुखता है। और भी कई तरीके हैं जिससे है जो आप थोड़ा थोड़ा महसूस करके भी पता लगा सकते हो कि हमारे पेट में यदि गड़बड़ हो रही है तो कहीं हमारी जो नाभि तो नहीं खिसकी है। तो उस समय आपको है जो चेक करना चाहिए कि आपकी नाभि खिसकी है या नहीं खिसकी है, क्योंकि नाभि है जो खिसकी है और उसके बाद में ये समस्या है तो जैसे आप नाभि सेट करवाओगे उसके बाद में ये सारी समस्याओं से आपको छुटकारा मिल जाएगा। तो यदि आपकी नाभि ऊपर की साइड खिसकी है तो जैसे जैसे हम कर रहे हैं इस वीडियो में उसी तरीके से आपको जो मसाज करनी है, जिससे क्या होगा कि आप है जो तुरंत सेंटर पॉइंट में ला सकोगे। यदि आपकी नाभि बहुत ज़्यादा दिनों से खिसकी है तो उसमें है जो सेंटर में आने में है जो थोड़ा टाइम लगता है। और साथ साथ में कमेंट्स आते हैं कि हमारी नाभि है जो बार बार है जो खिसक जाती है। जिन लोगों की भी है जो नाभि बार बार है खिसकती है तो उनको एक बात का ध्यान रखना है। सबसे पहले तो उनको क्या करना है कि जब भी वह अपनी नाभि को है जो सेट करवा के आते हैं तो उसके बाद उनको है जो ज़्यादा देर खाली पेट नहीं रहना। झट से है जो तुरंत पास में ये जो पानी का गिलास रखिए और नाभि सेट होते ही जो पानी का गिलास है जो पी लीजिए, या फिर दूध का गिलास है जो वो पी सकते हैं। और जैसे उठते हो तो तुरंत खाना खाना है और ज़्यादा देर है जो आपको भूखा पेट नहीं फिरना इधर उधर। और उसके बाद आपको है जो वज़न है जो ज़्यादा नहीं उठाना है, यदि आप उठाते हो तो उसके तुरंत बाद आपकी नाभि है जो खिसक जाती है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप है जो ऊपर खिसकी नाभि को भी ठीक कर सकते हो और बार बार जो प्रॉब्लम होती है उससे भी बच सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय, टेक केयर।